हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं B.Ed Vs BTC मामले पर, B.Ed Vs BTC मामले पर वर्सेस शिक्षा मित्र मामले पर और सुप्रीम कोर्ट को लेकर। B.Ed और बीटीसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में तो फाइनल जजमेंट आप सभी के सामने आ गया, लेकिन अब यहाँ पे इस वीडियो में हम सिर्फ बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर, क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन कल से ही इस मामले को लेकर लगा हुआ था उनहत्तर हज़ार के बारे में। और उनहत्तर हज़ार को लेकर जब कोई ज़्यादा ही कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण जानकारी होती है तभी मैं वीडियो बनाकर जानकारी देता हूं, क्योंकि आप जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील है, क्योंकि ये मामले पहले से ही बहुत सारे फंसे हुए हैं और आजकल मैंने देखा है कि उनहत्तर हज़ार के मामले पर बहुत सारे नए नए कहीं ना कहीं आप सभी के सामने जो तर्क कुतर्क हैं वो दिए जाते हैं, जबकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जितनी जानकारी आपको online Adda for study YouTube channel ने दी होगी, सही सटीक ऑथेंटिक, अगर आप इतिहास उठा करके देखें तो बहुत सारी जानकारी आपको इसी चैनल के माध्यम से सबसे पहले दी जाती थी। लेकिन अब आप सभी को वो लिमिटेड जानकारी दी जाती है जो महत्वपूर्ण और काम की होती है, क्योंकि इस मामले पर B.Ed Vs BTC को लेकर जब से 11 अगस्त 2023 को फैसला आया था, उसके बाद से ही उनहत्तर हज़ार का मामला भी एक बार फिर से चर्चित हो गया था। और अगर आपने देखा होगा तो मैंने लिमिटेड चार से पाँच वीडियोज ही आपको बना करके उसके बारे में जानकारी दी थी, और आज भी मैं इस मामले पर जानकारी देने जा रहा हूं और आप सभी के सभी सवालों के जवाब क्लियर कर दूंगा। अगर आप उनहत्तर हज़ार में B.Ed है या बीटीसी है या फिर शिक्षा मित्र हैं, अगर जानना चाहते हैं सही और सटीक जानकारी तो वीडियो को पूरा सुन लेना, आपके सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। ठीक है, चश्मा आपका किसी का भी लगा हो, मैं निष्पक्ष होकर के जानकारी दूंगा इस मामले में जो सही है। अब बात कर लेते हैं B.Ed Vs BTC को लेकर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि 11 अगस्त 2023 को B.Ed Vs BTC पे एक फैसला आया था जो कि जा-, जारी किया गया था सुप्रीम कोर्ट ने 28 जून 2018 के उस नोटिफिकेशन को रद्द करते हुए, जिसमें B.Ed बाहर हो गया, ठीक है, प्राइमरी से। अब कल की तारीख में इस मामले पे फिर से फाइनल जजमेंट आया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने थोड़ा सा संशोधन कर दिया। लेकिन इसके बाद जब 11 तारीख को ये डिसीजन आया था ना, तो यहाँ पे क्या हुआ कि शिक्षा मित्र जो गुड्डू सिंह है उनके माध्यम से 304 पेज की एक petition supreme court of India में फाइल कर दी गई। अब ये जो 304 पेज की पिटीशन फाइल की जाती है उसमें बहुत सारी काम की बातें थी, लेकिन मैं मेन मेन बता देता हूँ। उसमें वो ये कहते हैं कि जो B.Ed Vs BTC का मामला है वो उत्तर प्रदेश के अंदर भी लगा हुआ था और उत्तर प्रदेश में एक उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती निकाली गई थी, जिसके अंदर B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों को 28 जून 2018 की नोटिफिकेशन के आधार पर सम्मिलित किया गया, जबकि माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आधार पर वो प्राइमरी शिक्षक भर्ती में वैलिड नहीं है, पेडागॉजिकल स्किल्स उनकी कंप्लीट नहीं है और उनको B.Ed को चयनित करते हुए शिक्षा मित्रों को बाहर कर दिया गया, जिनकी संख्या उत्तर प्रदेश में एक लाख सैंतीस हजार से ज़्यादा है। इसके अलावा उन्होंने, उन्होंने ये भी बताया कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ, इसके अलावा उनहत्तर हज़ार दो भर्तियां निकाली गई थी, जिसमें कट ऑफ ये था, कट ऑफ वो था और बहुत सारी बातें हैं ना। तो शॉर्ट में मैंने आप सभी को समझा दिया कि गुड्डू सिंह ने एक 304 पेज की petition supreme court of India में फाइल कर दी। इस बात को ध्यान में रखते हुए कि सुप्रीम कोर्ट ने 11 अगस्त 2023 का जजमेंट दिया है, जिसमें B.Ed को 28 जून 2018 की नोटिफिकेशन के आधार पर बाहर कर दिया है। तो उस नोटिफिकेशन के आधार पर ही B.Ed प्राइमरी शिक्षक भर्ती में चयनित भी हुआ था उनहत्तर हज़ार में। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए ये याचिका दाखिल की गई थी। अब 304 पेज में क्या था मेन मेन मैंने आपको बता दिया। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि क्या B.Ed Vs BTC मामले में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती भी Subject To Outcome थी, क्योंकि कल के बाद इस मामले पे भी सवाल खड़े होने लगे, क्योंकि इसको लेकर कुछ अभ्यर्थियों का कहना है कि B.Ed उनहत्तर हज़ार में सेफ है। अगर आपने मेरा भी वीडियो देखा होगा, मैंने भी आप सभी को बताया था कैसे। अब Subject To Outcome की बात आ रही है, थोड़ा सा उसको भी क्लियर कर लेते हैं कि क्या वो Subject To Outcome है या नहीं है, है ना। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक मामले पर कपिल सिब्बल ने बहस करते हुए कहा था, उसको भी ध्यान में रखिए, बहुत महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर कट ऑफ का मामला क्लियर हुआ है, अभी B.Ed BTC का मामला क्लियर नहीं हुआ है, जब यहाँ पर सुनवाइयाँ चल रही थी सुप्रीम कोर्ट में। तो उस समय जस्टिस अनिरुद्ध बोस के माध्यम से कहा गया था कि जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला ये डिसाइड हो चुका है, अगर आप इस पर बहस करना चाहते हैं तो रिव्यू के माध्यम से आप आ सकते हैं। पहला, कल की जब सुनवाई चल रही थी, जब कोर्ट ने अपना फाइनल जजमेंट लिखवा दिया, तो उस समय भी शिक्षा मित्रों के वकीलों के माध्यम से भी इस मामले पर अपने पॉइंट रखे जाने का प्रयास किया गया था, लेकिन कोर्ट के माध्यम से उन्होंने किसी एक स्पेशल स्टेट के लिए कोई जानकारी नहीं दी। उन्होंने कहा कि जो B.Ed करने वाले अभ्यर्थी 11 अगस्त 2023 से पहले अपॉइंटेड हैं, उनको एज it is रखा जाए अगर उनको विज्ञापन में योग्यता B.Ed माना गया है तो। यानी कि कल भी जब शिक्षा मित्रों के माध्यम से कोशिश की गई, उनके अधिवक्ताओं के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट में, तो तब भी कोर्ट ने इस बात को नहीं सुना। यानी कि वो इस मामले में कहीं ना कहीं अभी तक क्लियर नहीं करना चाहते थे। उन्होंने बस एक बात क्लियर कर दी कि जो भी भर्तियां हैं जिनमें अगर B.Ed को Subject To Outcome रखा गया है तो उसके आधार पे वो डिसाइड कर लें। अब एक बात तो 100% तय हो जाती है कि जो भी भर्ती Subject To Outcome रखी गई थी वो तो डूब गई, ठीक है। कैसे? अब इसका डिसीजन कौन करेगा? इसका डिसीजन आमतौर पे आपकी स्टेट की हाई कोर्ट करेगी, क्योंकि हाई कोर्ट के अंदर क्या होगा कि ज़्यादातर भर्तियां Subject To Outcome ही रहती हैं। अब उत्तर प्रदेश की भर्ती को अगर आप थोड़ी देर के लिए निकाल दो तो छत्तीसगढ़ में आपने देखा वहाँ पे भी कहीं ना कहीं भर्ती स्टेट, जो वहाँ की स्टेट हाई कोर्ट थी उसने Subject To Outcome रखी, उन्होंने उनको बाहर कर दिया, है ना। बिहार में आपने देखा वहाँ पे भी पटना हाई कोर्ट ने बाईस हज़ार से ज़्यादा टीचर्स को ये कहते हुए बाहर कर दिया क्योंकि उनका भी Subject To Outcome है। उत्तराखंड के अंदर भी यही चीज़ लागू हो गई क्योंकि वहाँ पे भी उनको जो नौकरियाँ दी गई थी वो भी Subject To Outcome है। तो अगर आप ध्यान से समझने की कोशिश करें तो Subject To Outcome के आधार पे ऑलमोस्ट सभी भर्तियाँ डूब गई, है ना। लेकिन अगर बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में, ये थोड़ा सा मामला अलग है। कैसे, ध्यान से समझिए। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन निकाला गया था पाँच दिसंबर दो हज़ार अठारह को, उस समय B.Ed Vs BTC को, B.Ed को प्राइमरी में सम्मिलित तो किया गया था, लेकिन उस समय विवाद B.Ed और बीटीसी का नहीं था। कैसे? क्योंकि जब इसकी परीक्षा होती है, परीक्षा होने के बाद में B.Ed करने वाले अभ्यर्थी पीएनपी के सामने धरना प्रदर्शन करते हैं। वो कहते हैं कि भाई इसमें कट ऑफ लगा दो, क्योंकि अगर कट ऑफ आप नहीं लगाएंगे तो सारी सीटें शिक्षा मित्र ले जाएंगे, क्योंकि शिक्षा मित्रों को पच्चीस परसेंट का भारांक मिल रहा था। हालांकि वो अंक था, लेकिन परसेंटेज में जुड़ने के बाद वो परसेंटेज बन जाता, जिसके चलते उनका चयन बड़ी आसानी से हो जाता। तो इसलिए B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों ने या बीटीसी करने वाले अभ्यर्थियों ने मांग की कि भाई इसको लेकर आप क्या करिए कि कट ऑफ लगाइए। अब आनन फानन में प्रभात कुमार ने यहाँ पे परीक्षा के बाद में कट ऑफ लगा दिया जो कि साठ पैंसठ था। उसको लेकर शिक्षा मित्र कोर्ट चले जाते हैं और वहाँ पे जाकर इस मामले पे बहस देखने के लिए मिलती है और उसमें साठ पैंसठ और चालीस पैंतालीस पर राजेश चौहान सर की बेंच के अंदर सुनवाई होती है। उसमें क्या देखने के लिए मिलता है कि राजेश चौहान सर के माध्यम से B.Ed की योग्यता को लेकर भी सवाल खड़े कर दिए गए। उसके बाद B.Ed को प्राइमरी में चैलेंज कर दिया जाता है। इन शॉर्ट अगर देखा जाए तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में B.Ed को बाद में चैलेंज किया गया था, है ना। और राजस्थान हाई कोर्ट में, और इसमें डिफरेंस क्या है कि राजस्थान हाई कोर्ट में पहले से ही गजट नोटिफिकेशन को चैलेंज किया गया था और यहाँ पर सिंगल बेंच का ऑर्डर आने के बाद B.Ed को चैलेंज किया गया था एक तरीके से। तो यहाँ पे डिफरेंस ये देखने के लिए मिला था। अगर आपको याद होगा जब सुप्रीम कोर्ट ने अपना फाइनल जजमेंट सुनाया था तो उसमें भी ये बात कंफर्म हुई थी, जस्टिस यू यू ललित जी के माध्यम से इस बात को कहा गया था कि B.Ed की योग्यता क्वेश्चन मार्क तो है, लेकिन चूंकि इसको बाद में चैलेंज किया गया इसलिए उन्होंने इस मामले पे कोई अपना डिसीजन नहीं दिया था। यानी कि B.Ed को लेकर निश्चित तौर पर सुप्रीम कोर्ट में योग्यता को लेकर सवाल तो था ही, तभी तो B.Ed प्राइमरी से बाहर हुआ। लेकिन अगर प्रॉपर चैलेंज से उनहत्तर हज़ार में B.Ed पहले चैलेंज हो गया होता तो शायद आज जो पैंतीस से चालीस हज़ार B.Ed नौकरी कर रहे हैं उनकी नौकरियां खतरे में आ सकती थी या फिर उनको परीक्षा में नहीं बैठने को मौका मिल पाता, क्योंकि उस समय कंडीशन कुछ और थी। तो ये तो बात होगी आप सभी की नौकरी के बारे में। अब सवाल यहाँ पे ये है कि जब उन्हें B.Ed Vs BTC की सुनवाई चल रही थी तो वहाँ पे बहुत सारे स्क्रीनशॉट आपने देखे होंगे सोशल मीडिया पे चल रहे हैं, जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती भी Subject To Outcome थी। ठीक है, देखा होगा आपने स्क्रीनशॉट बहुत सारे वायरल हो रहे हैं, जिसमें एक आईए के माध्यम से जो बीटीसी अभ्यर्थी वो जुड़े हुए थे। अब हर भर्ती के अंदर आप देखते हैं कि जब मामले पर सुनवाई चलती है B.Ed BTC को लेकर, तो हर राज्य के B.Ed BTC करने वाले अभ्यर्थी आईए दाखिल करते हुए या फिर अपनी पिटीशन दाखिल करते हुए उसके अंदर जुड़ जाते हैं। तो ये मामला कहीं ना कहीं यहाँ पे अभी आप सभी के मन में जो है कि क्या उनहत्तर हज़ार इसके Subject To Outcome थी, तो मामला उनहत्तर हज़ार की नियुक्ति का है, जो कि उनके नियुक्ति के समय पर B.Ed Vs BTC का ऐसा कोई आदेश नहीं दिया गया था कि ये Subject To Outcome B.Ed Vs BTC के है। उनकी नियुक्तियां कट ऑफ के आउटकम में तो हैं, है ना, ध्यान से सुनिए, उनकी नियुक्तियां कट ऑफ के आउटकम में है, आरक्षण के आउटकम में है, लेकिन अभी तक इनकी जो नियुक्तियां की गई हैं वो इस गुड्डू सिंह की याचिका के अधीन नहीं है। इस याचिका पर सुनवाई हो सकती है, डिसीजन आ सकता है, डिस्पोज अभी नहीं हुई है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा कुछ भी अपडेट नहीं दिखा रहा है जिसके आधार पर यह कहा जाए कि ये डिस्पोज हुई है। लेकिन हाँ, अगर कल परसों का ऑर्डर आएगा तो उसके बाद कुछ होगा तो बता दिया जाएगा, लेकिन अभी डिस्पोज नहीं किया गया है। लेकिन ये कहना कि ये B.Ed Vs BTC मामले के आउटकम के Subject To Outcome है, तो ये कहना अभी पूरे तरीके से गलत होगा। ये मामला उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का B.Ed Vs BTC के Subject To Outcome नहीं है। वो बात अलग है कि यहाँ पर शिक्षा मित्रों के माध्यम से इसको लेकर कोर्ट में फिर से कहीं ना कहीं सुनवाई कराई जाए और वो इस मामले को Subject To Outcome बनाने की कोशिश करें, तो वो बाद में डिसाइड होगा कि है या नहीं। लेकिन अभी के लिए अगर आप मुझसे पूछना चाहते हैं कि क्या ये याचिका उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की जो है या उनहत्तर हज़ार का जो मामला है B.Ed Vs BTC के Subject To Outcome है, तो मेरा कहना होगा नहीं। जो B.Ed Vs BTC के अभ्यर्थी हैं वो उनकी नौकरियां सेफ हैं, अगर मैं कल के ऑर्डर के आधार पर आपको बताना चाहूँ तो। तो ये पूरा का पूरा सिनारियो है B.Ed और बीटीसी के बारे में। बाकी ऑर्डर आ जाएगा उसके बाद तय हो जाएगा, और अगर फिर भी शिक्षा मित्रों के माध्यम से सुनवाई करवाई जाती है अपने हाई कोर्ट के अंदर, चाहे वो आकाश पटेल की याचिका हो या गुड्डू सिंह की याचिका हो, तो उसके बाद ये डिसाइड होगा कि क्या कोर्ट इसको Subject To Outcome मानेगी कि नहीं। लेकिन मेरे हिसाब से तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये मामला अलग है, वो मामला अलग है। मैंने एक एक शुरुआत से आपको बताने की कोशिश की और समझाने की कोशिश की है। उम्मीद है कि सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे। Thank you for watching this video.